हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे 15 लाग रुप्य के बजट में आने वाली सेफ़ेस्ट SUV इसके बारे में तो दोस्तो मैं संदीप स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल मोटर इन्सास में अगर दोस्तो चैनल पर नहीं हो तो फिली चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो चलिए दोस्तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं तो दोस्तो पांच में नमबर प्रतिये टाटा की नेक्सम इस कार ने Adult Safe Trading में 17 में 16.06 का 5 स्कॐर किया है यही इस कारने Child Safe Trading की बात करें तो इस कारने 49 में से 25.00 का 3 स्कॐर किया है यह कार दोस्तो आपको पैतатыल के साथ साथ डीजल वारियंट में भी देखने को मिल जाती है उसी के साथ इस कार का आपको electric variant भी देखने को मिल जाता है ये कार आपको दो engine options में देखने को मिलती है इसका पहला engine है 1199cc का 3-cylinder petrol तर्वो engine जो की 118.35 bhp की power और 117 newton meter का talk generate करता है इसका दूसरा engine है दोस्तो 1497cc का 4-cylinder diesel engine जो 113.42 bhp की power और 210 newton meter का talk generate करता है और दोस्तों इस कार की mileage की बात करें तो ये कार आपको petrol पर 17.5 km पर लिटर तक की mileage दे देती है और इस कार की diesel की mileage की बात करें तो ये कार आपको 24.7 km पर लिटर तक की mileage diesel पर दे देती है इस कार में आपको 209 mm का ground trans देखने को मिल जाता है इसी के साथ साथ इस कार के बूटी स्पेस की बात करें तो आपको 350 लिटर का देखने को मिलता है ये कार आपको front wheel drive के option में मिलती है इस कार का 100 room price नूदिनली के साब से 7,8,000 से शुरू हो जाता है अब दोस्तो इस लिस्त में चौथे नंबर पराती है महंदरा की अक्षू भी 3W इस कार ने adult safe ratings में 17 में 16.42 का 5 star के साथ स्कोर किया है यहीं इसकी child safe ratings देखें तो इस कार ने 49 में से 37.44 का 4 star के साथ स्कोर किया है दोस्तो यह कार भी आपको petrol के साथ diesel variant में देखने को मिल जाती है यह कार आपको 3 engine options के साथ देखने को मिलती है इसका पहला engine है 1197cc का 3-cylinder petrol engine जो की 108.62 bhp की power और 200 newton meter का talk generate करता है इस कार में दोस्तो इसका दूसरा engine है 1197cc का 3-cylinder petrol engine जो की 128.73 bhp की power और 230 newton meter का talk generate करता है इस कार में दोस्तो आपको इसका 3 engine देखने को मिलता है 1497cc का 4-cylinder diesel engine जो की 115.5 bhp की power और 300 newton meter का talk दिलवर करता है अब दोस्तो इस कार की mileage की बात करें तो ये कार आपको petrol पर 17 km पर लीटर तक की mileage दे देती है इसकी diesel की mileage की बात करें तो ये कार आपको 20 km पर लीटर तक की mileage diesel पर देती है इस कार में आपको 42 लीटर का fuel tank देखने को मिल जाता है इसी के साथ ये कार आपको manual transmission के साथ automatic transmission में भी देखने को मिल जाती है इस कार का दोस्तो एक्षोरूम प्राइज 8,41,000 से शुरू हो जाता है अब दोस्तो इसी लिष्ट में तीसरे नमबर पर आती है महंदरा की अक्षूभी 7W इस कार ने adult rating में 17 में 16.03 का 5 star के साथ स्कोर किया है यहीं इस कार की child rating की बात करें तो इस कार ने 99 में से 41.46 का 4 star के साथ स्कोर किया है ये कार दोस्तो आपको petrol के साथ साथ diesel variant में भी देखने को मिल जाती है उसी के साथ ये आपको 2 engine options में देखने को मिलती है इसका पहला engine है 1999 CC का 4 cylinder petrol engine जो की 197.13 BHP की power और 380 Nm का torque rate करता है इस कार में आपको इसका दूसरा engine देखने को मिलता है 1998 CC का 4 cylinder diesel engine जो की 182 BHP की power और 450 Nm का torque rate करता है इसी के साथ साथ दोस्तो इस कार में आपको 60 L का fuel drink देखने को मिल जाता है इस कार में दोस्तो आपको 80 feature के साथ साथ all wheel drive का option भी देखने को मिल जाएगा ये कार आपको 5 और 7 seater option में देखने को मिलती है इस कार का दोस्तो एक्सवरू प्राइज न्यू दिनली के साब से 3,455 यार से सुरू हो जाता है अब दोस्तो इसी लिष्ट में दूसरी नमबर पाती है टाटा की पंच इस कार ने adult safe trading में 17 में 16.45 का 5 star के साथ स्कोर किया है यहीं इस कार की child safe trading की बात करें तो इस कार ने 49 में से 40.89 का 4 star के साथ स्कोर किया है दोस्तो यह कार अभी तो आपको सिर्फ petrol variant में देखने को मिलती है और दोस्तो टाटा ने इसका auto expo में CNG variant reveal कर दिया है और दोस्तो इसी के साथ साथ यह कार आपको सिर्फ एक इंजन आप्शन में देखने को मिलती है यहीं इसकी automatic mileage की बात करें तो यह कार आपको 18.8 km per litre तकी mileage automatic में दे देती है इस कार में आपको 37 litre का fuel time देखने को मिल जाता है इसी के साथ साथ यह कार आपको manual transmission के साथ साथ automatic transmission में भी देखने को मिल जाती है इस कार में आपको 366 लीटर का boot space देखने को मिल जाएगा और इस कार के ground cranes की बात करें तो वो आपको 116 mm का देखने को मिलता है और दोस्तो ये कार आपको 5-seating option में देखने को मिल जाएगी इस कार का exorum price usually के साब से 6 लाख रुपे से सुरू हो जाता है अब दोस्तो इस रिष्ट में पहले नमबर पाती है फॉक्स बैगन की टाइकून या आप इस इसकोड़ा कुशाय भी कह सकते हो इन कारण दोस्तो एडल सेफ टेटिंग्स में 34 में से 29.64 का 5-seating के साथ स्कोर किया है यहीं इनकी चैल सेफ टेटिंग्स देखें जो की 113.98 VHP की पावर और 178 Nm का टॉक जनरेट करता है इनमें आपको दूसरे एंजिन देखने को मिलता है 1498 CC का 4-cylinder पैट्रोल एंजिन जो की 147.1 क्यामन VHP की पावर और 250 Nm का टॉक जनरेट करता है इसी के साथ यह कार आपको Manual Gearbox के साथ Automatic Gearbox में भी देखने को मिल जाती है इन कारों के अगर Fuel Tank की बात करें तो आपको 50 L का देखने को मिल जाएगा इन कारों में आपको 188 Nm का Ground Crams भी देखने को मिल जाता है यह दोनों कार आपको Front Wheel Drive के option में देखने को मिल जाती है अब इनके प्राइज की बात करें तो इसकोड़ा कोशेक का एक्शोरूम प्राइज नूदिल्डी के साथ से 11,669 से सुरू हो जाता है और दोस्तो फॉक्स वेकन टाइगून का प्राइज 11,566 से सुरू हो जाता है तो दोस्तो वीडियो के रखते हैं इतना ही तो जल्दी मिलेंगे किसे दूसरी वीडियो में जय हैं दोस्तो